हेलो एवरीवन, मैं एमडी यादव और आप देख रहे हैं SURYODAY Success Point। आज के इस क्लास में हम सॉल्व करेंगे कक्षा पाँच की गणित का अध्याय नंबर फाइव। तो अध्याय नंबर जो फाइव है वो संबंधित है गुणज और गुणनखंड से संबंधित, गुणज और गुणनखंड से संबंधित। एंड इसका जो 5.2 आज हम करेंगे और 5.1 का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, तो वहां से जाके आप 5.1 देख सकते हैं। एंड चलिए स्टार्ट करते हैं। और यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जिससे कि नेक्स्ट जो आने वाले वीडियो है उनका नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो जाए। एंड फर्स्ट क्वेश्चन इसका है, दी गई संख्याओं के गुणनखंड लिखने हैं। हमें क्या लिखने हैं? इसके गुणनखंड हमको लिखने हैं, गुणनखंड ज्ञात करने हैं हमको। तो पहला हमारा सात है। अब गुणनखंड होते क्या है? सबसे पहले जैसे आ, सात है, सात किस किस पहाड़े में आता है वो इसके क्या होंगे? गुणनखंड होंगे। सात किस किस पहाड़े में आता है वो इसके क्या होंगे? गुणनखंड होंगे। जैसे सात आता है, हम लेते हैं सात के गुणनखंड। सात के गुणनखंड में एक आएगा क्योंकि एक के पहाड़े में सभी संख्या आती है, तो एक ऐसी संख्या है जो सभी के गुणनखंड में आएगी। तो एक, दो में नहीं आता, तीन में नहीं आता, तो सात में आता है। तो एक और सात ही क्या है? सात के गुणनखंड है। नेक्स्ट लेते हैं हम नौ, एक में आता है, तीन में भी आता है और इसके बाद में नौ में, तो एक, तीन और नौ। नेक्स्ट लेते हैं सोलह का, और सोलह की जो गुणनखंड है वो है एक, दो के पाड़े में आता है, चार में भी आएगा, आठ में भी आता है और सोलह में भी आता है। एक, दो, चार, आठ और सोलह, ये क्या हो गए? सोलह के गुणनखंड हो गए। नेक्स्ट पच्चीस लेते हैं। पच्चीस किस किस पाड़े में आता है? एक में आएगा, पांच में आएगा और पच्चीस में। एक, पांच और पच्चीस में ये आता है, तो इसलिए एक, पांच और पच्चीस क्या होंगे? इसके गुणनखंड होंगे। नेक्स्ट अड़तालीस, और अड़तालीस के जो गुणनखंड है वो है एक भी है, दो है, तीन है, चार है, छः, आठ भी है, बारह है, क्योंकि बारह चौक अड़तालीस होता है तो चार बारह चौक अड़तालीस, अठारह है, अठारह एकम अठारह, अठारह दो छत्तीस, अठारह तीन चौपन, तो अठारह तो नहीं होगा, सोलह एकम सोलह, सोलह दो बत्तीस, सोलह तीन अड़तालीस, सोलह भी है इसका, एंड चौबीस है, और नेक्स्ट जो है लास्ट में वो है अड़तालीस। अठारह नहीं होगा, सोलह तीन अड़तालीस होता है तो तीन भी हो गया, सोलह भी हो गया। नेक्स्ट है तिरसठ, और तिरसठ के क्या क्या गुणनखंड होंगे? एक होगा, तीन है, चार नहीं है, पांच नहीं है, छह भी नहीं है, सात है, सात नम तिरसठ होता है इसलिए नौ भी हो जाएगा। एंड नेक्स्ट है इक्कीस, और इक्कीस के बाद में जो है लास्ट है वो है सिक्सटी थ्री। क्या होगा? Sixty three. तो ये तो हो गया गुणनखंड हमने निकाले, दी गई संख्याओं के गुणनखंड हमने ज्ञात किया, और गुणनखंड का मतलब होता है कि वह संख्या किस किस पाड़े में आती है। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। एंड सेकंड क्वेश्चन जो इसका है वो है, दी गई संख्याओं के समान गुणनखंड ज्ञात कीजिए। दी गई संख्याओं के समान गुणनखंड हमको निकालना है। समान का मतलब उभयनिष्ठ जो गुणनखंड है वो निकालना है, सार्व गुणनखंड हमको निकालना है। सबसे पहले हमारे पास आठ व बारह के समान गुणनखंड, आठ व बारह के हमें क्या निकालना है, समान गुणनखंड निकालना है। अब सबसे पहले आठ और बारह के जो सार्व गुणनखंड निकालने के लिए आठ के गुणनखंड निकालेंगे, फिर बारह के निकालेंगे और फिर उसमें से समान गुणनखंड हम छाट के लिखेंगे। आठ के गुणनखंड क्या होंगे? आठ के होंगे एक, दो, चार, एक, दो, चार और आठ। नेक्स्ट लेते हैं बारह, बारह के गुणनखंड में एक, दो, तीन है, चार, छः और बारह। ये हो गए इनके गुणनखंड। अब समान निकालना है तो समान में आपके पास एक है, दो है और यहाँ पर है हमारा चार, तो एक, दो और चार, तो समान गुणनखंड है एक, दो और चार। एंड सेकंड क्वेश्चन है इसका कि दस व बीस के हमें सार्व गुणनखंड निकालने हैं या समान गुणनखंड निकालने हैं। दस के गुणनखंड और फिर बीस के और फिर समान गुणनखंड हमको निकालने हैं। दस के गुणनखंड होते हैं एक, दो, पाँच और दस। एक, दो, पाँच और दस, दस के गुणनखंड है। बीस के एक है, दो है क्योंकि दो के पाड़े में आता है, पाँच में भी आता है, चार भी है क्योंकि चारों पंजे बीस होता है, दस है और बीस है। अब इसमें समान कौन से है वो हमको अलग करने हैं। एक है समान, दो भी है, पांच भी है और नेक्स्ट जो हमारा लास्ट है वो कौन सा है, दस भी इसमें समान गुणनखंड है। तो एक है, एक है, दो है, पांच है और दस है। एक, दो, पांच और दस क्या है इसके गुणनखंड है, समान गुणनखंड है। नेक्स्ट लेते हैं इसमें सात बटा सोलह, सात बटा सोलह है और अठारह बटा बत्तीस। तो सात बटा सोलह का निकालते हैं हम। सात बटा सोलह की जो गुणनखंड होंगे तो सात के और सोलह के, सात के गुणनखंड एक और सात है, सोलह की जो है एक, दो, चार, आठ, सोलह। कॉमन कौन सा है, केवल एक, तो इसमें समान गुणनखंड कौन सा होगा, एक होगा। नेक्स्ट है अट्ठारह बाय बत्तीस, और अठारह बत्तीस के गुणनखंड निकाल के, समान गुणनखंड निकाल के आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि इसका कितना होगा। एंड नेक्स्ट लेते हैं इसके बाद में थर्ड क्वेश्चन, और थर्ड क्वेश्चन जो इसके अंदर है वो है इक्कीस बाई अठारह का सबसे बड़ा समान गुणनखंड ज्ञात कीजिए। अब इसमें सबसे बड़ा और समान गुणनखंड निकालना है, क्या निकालना है, इक्कीस बाई अठारह का सबसे बड़ा समान गुणनखंड निकालना है। तो सबसे पहले हम निकालेंगे इक्कीस के गुणनखंड और देन हम निकालेंगे अठारह के गुणनखंड। तो इक्कीस के जो फैक्टर्स होंगे, गुणनखंड होंगे, वो है एक होगा, तीनों सात इक्कीस होता तो तीन होगा, सात भी होगा और इक्कीस है। अठारह की एक है, दो है, तीन है, छः है, नौ और अठारह। ये इसकी क्या हो गए? गुणनखंड हो गए। अब हमको निकालना है इसमें समान, तो एक दोनों में एक आएगा, दो नहीं है, तीन दोनों में है, तीन आएगा। नेक्स्ट इसके बाद में आ, और कोई भी इसका गुणनखंड नहीं है तो हमारे पास आ गया तीन, तो एक और तीन। अब सबसे बड़ा कौन सा है इसमें से? तो तीन। सबसे बड़ा कौन सा है? तीन है, तो हम लिखेंगे सबसे बड़ा समान गुणनखंड कौन सा है? तीन। कौन सा होगा? तीन। वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करो जिसका 45 व 75 दोनों में पूरा पूरा भाग जाता है। फोर नंबर जो क्वेश्चन है वो है कि वह सबसे बड़ी से बड़ी संख्या हमको ज्ञात करनी है जो 45 और 75 दोनों में से पूरा पूरा भाग जाता हो। सबसे इसके लिए हमें सबसे पहले 45 के गुणनखंड निकालेंगे, फिर हम निकालेंगे 75 के गुणनखंड, उनमें से हम समान गुणनखंड निकालेंगे और सबसे जो बड़ा गुणनखंड बड़ी संख्या होगी वो होगी जो इनके समान गुणनखंड में से सबसे बड़ा गुणनखंड होगा। तो 45 के गुणनखंड एक, तीन, पाँच, पंद्रह और पैंतालीस। पिचहत्तर का एक, तीन, पाँच, पंद्रह, पच्चीस और पिचहत्तर। अब समान है एक है इसमें, समान कौन सा है? समान हम निकालेंगे तो एक, तीन, पाँच भी है, पंद्रह भी है और कौन सा है? तो यही इसके समान गुणनखंड है। सबसे बड़ी संख्या कौन सी है इसमें से? पंद्रह जो है इसमें से सबसे बड़ी संख्या है, तो हम लेंगे पंद्रह। तो सबसे बड़ी जो संख्या होगी वो क्या होगी? पंद्रह होगी, जिससे पैंतालीस और पंद्रह पिचहत्तर जो है विभाजित हो जाएंगे। नेक्स्ट लेते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन, और फाइव नंबर जो क्वेश्चन है वो इसका है कि बारह, बारह, अट्ठारह व चौबीस का सबसे बड़ा समान गुणनखंड ज्ञात कीजिए। बारह, अट्ठारह व चौबीस का सबसे बड़ा समान गुणनखंड हमको ज्ञात करना है। बारह के गुणनखंड लिखेंगे, अट्ठारह के गुणनखंड लिखेंगे और चौबीस के गुणनखंड हम लिखेंगे। तो बारह के गुणनखंड होंगे एक, दो, तीन, चार, छः और बारह। अठारह के एक, दो, तीन, छः, नौ और अठारह। चौबीस के एक होगा दो, तीन, चार, छः, आठ, बारह और चौबीस। अब सबसे बड़ा और समान गुणनखंड हमको निकालना है। तो सबसे बड़ा देखो इसमें कौन कौन सा समान है? एक है, दो भी है, तीन है और छह भी इसमें आ, तीनों में है, और इसके अंदर बारह है, इधर बारह है बट इसमें बारह नहीं है। तो सबसे जो बड़ा होगा वो कौन सा होगा? छह। समान गुणनखंड ज्ञात कीजिए, सबसे बड़ा निकालना था तो छह इसका क्या होगा? राइट आंसर होगा। नेक्स्ट ले लेते हैं पंद्रह, सैंतीस और छत्तीस का सबसे बड़ा समान गुणनखंड हमको निकालना है। पंद्रह, सैंतीस और छत्तीस का, तो पंद्रह के गुणनखंड, सैंतीस, सत्ताईस के गुणनखंड और छत्तीस के गुणनखंड। पंद्रह है एक, तीन, पाँच और पंद्रह। नेक्स्ट एक, तीन, नौ और सत्ताईस। छत्तीस का एक, दो, तीन, चार, छः, नौ, बारह, अट्ठारह और छत्तीस। अब सबसे बड़ा समान, तो सबसे बड़ा और समान जो इसमें है वो है तीन। कौन सा है? तीन जो है सबसे बड़ा और समान है। सबसे दो ही इसमें समान है, एक है और तीन है, बाकी कोई और मैच भी नहीं हो रहा है। तो इसमें सबसे बड़ा कौन सा हो जाएगा? तीन। इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, दूध की दो केनों में क्रमशः 20 व 30 लीटर दूध भरा है। बड़े से बड़े बर्तन का माप क्या होगा जो दोनों केनों के दूध को पूरा पूरा नाप सके? तो इसका 20 और 30 के गुणनखंड निकालेंगे और इसका जो कॉमन होगा वो क्या होगा? 10, 10 लीटर का जो आ, होगा कैन, 10 लीटर की कैन, 10 लीटर कैन. इसका राइट आंसर होगा 10 लीटर कैन. एंड यदि वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, जिससे कि नेक्स्ट आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो जाए। Thank you so much.